कि अब बहुत बड़ा जूब दिन है गर्पती का फेस्टिबल में चल रहा है क्या त्याना चाहेंगे त्क्री बड़ी खुशी हो रही है भुच्पुरिया समाज के लिए जी बहुत ज्यादा क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि शिव नरायन जी एक ऐसे निर्माता है जो निश्चीत रूप से इस इंडस्ट्री में अच्छी फिल्म बनाने के नियत से ही आये हैं और इसके पहले उन्होंने जो फिल्म बनाई थी मैंने देखा भी था खेसारी जी के साथ में मेरे चोटे फिल्म बनाई थी उन्होंने और मुझसे भी जब मुलाकात हुई तो उन्होंने यही कहा मुझे एक अच्छी फिल्म बनानी है और निश्चीत रूप से जिस तरह की शुरुवात हुई है आप देख सकते हैं कि वो एक अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे हैं पहला कदम ह बड़ा जोरतार है तो मैं उमीद करता हूँ कि बहुत अच्छी फिल्म बनेगी और इसके बाद जो हमारे छोटे बाइग साथ है खिसारी जी के साथ मैं यह व Forsch में बनेगी तोो अच्छी फिल्मों की शुरुवात एक दिन हुई है यह हमारे यह बहुत खुशी की बात है हमारे industry के लोगों के लिए खुशी की बात है जितने भी लोग इस फिल्म से जुड़े हैं उनके लिए भी और जो हमारे दर्शक हैं जो हमारे चाहने वाले हैं उनके लिए खुश कबरी हैं क्योंकि जिस तरह का लोग उनूने दिखाया है मेरी फिल्म में और खेसारी जी के फ को मिल रहा है जो जब मैं परदे पे करूँगा तो मैं बहुत इंज्वाइ करूँगा क्योंकि कहानी एक ऐसे पुलिस इंस्पेक्टर की है जिसकी चाहत होती है कि वो वर्थी पहनने के बाद बड़ा रुवाबदार बनके बुलट पे बैटके और लोग उसको सलाम ठोके और वो अपना चला जाए इतना सारा दिल में चाहत लेके जो लड़का पुलिस में भरती होता है फानली पता चलता है कि उसे अपने ऑफिसर के घर पे ऑफिसर के कुट्टे को दूद पिलाना पड़ता है तो वो सोचता है कि क्या मैं इस दिन के लिए भरती हुआ था क्या मैं मज़े लगता है वह बरश्टा अधिकारियों के खिला कि एक होईम है अगर उन के बरश्टा धिकारियों के खिलाब से ज़्यादा मैं यह कहना चाहूंगा कि जो सपना लेके एक लड़का जब अपनी पढ़ाई पूरी करता है और जो सपना लेके जो सोच के वो फोर्स में भरती होता है जो उसकी चाहत होती है कि मैं देश की सेवा करने के लिए फोर्स जॉाइन कर रहा हूं पर कहीं ने कहीं जा कि उसको क्या वो सपना पूरा कर पाता है या वो अपने अला अधिकारियों के सेवा में उसको लगना पड़ता है तो मैं कहूंगा कि इस बात पर ज्यादा इस स्क्रिप्ट में ध्यान रखा गया है कि वो सारी जो चाहते हैं वो कैसे टूपती हैं कैसे भ इन्हों ने जब भी मेरे साथ फिल्म बनाई एक निर्माता की तौर पे नहीं मनाई इन्हों ने मेरे साथ जब एक बाप बेटे का रिलेशन जैसे होता है एक घर परिवार का रिलेशन होता है इन्हों ने मुझे बेटे की तरह टिट किया और और एक रिस्ता है इंसे मेरा और पर दूसर की तरह कभी इन्होंने नहीं किया और यह जो मेरी मूबी है यह मेरे उरीजिनल लव के उपर है हम जो गाव में भागते थे चिठी ठेकते थे 22 बाइट के हाथ मार देखे अपने गल्फ्रेंड को बहुत पंगा होता था एक बार जैसे हुआ था साप बैट किया था चिठी फेका एक बारा और पर भाई सहाग दी तो फिर उसी गोबर के साथ मेरी गल्फ्रेंड ने उस चिठी को उठाया और फिर ले जाकर पढ़ा फिर निकाला निकाल के फिर पढ़ा देखे हम हमने लुप किया है ऐसे लुप आज की जीवन में कुछ नहीं हुआ है हम प्रबालीची पर्बादी चिठी उपने लिखते हैं तो प्रपालीची आप क्या क्या रहे हैं और बहुत बढ़ा है करती ंदस्टेख करने लिए को मैं बहुत एक्साइटटर अधू हूँ है जिस तरह कि आज ऑन उपने होई है फिल्म की और जिस तरह का फिल्म का लुक आप देख रहे हैं तो मैं बहुत जाथ एक्साइटेट फील कर रहे हूं इस फिल्म का पार्ट होने के लिए और शिव्डारायन जी के साथ काम करने मिल रहा है मुझे बहुत खुशी हो रही है और अमरपाली की जोड़ी फिर फिर नजर आएगी क्या है हाँ फिर से नजर आएगी लेकिन स्टोरी इस फिल्म की इतनी अच्छी है इतनी डिपरिंट है विल्कुल भी रिपीटिट बेस पे नहीं है बहुत ही डिपरिंट स्टोरी है तो इसमें जब हम काम करेंगे तो बहुत अलग लगेगा देखने में बहुत अच्छा लगेगा अबरपाली जी आपको मुकामा के बारे में बस इतना ही बताना चाहते हूं कि मेरे कारेक्टर का नाम है फूल देना तिपिकल गाओं की देहाती लड़की और बिल्कुल जो जिद्धी बिगड़ेल लड़की लेकिन देहाती वैसा क्यारेक्टर है और बहुत अच्छी फिल्म है उसके गाने परस्नली आज तक के मेरे सबसे फेवरेट गाने उस फिल्म में है अच्छी हम लोग ने शूट किया था वह गाना भूज में गर्मी के समय और इतनी गर्मी थी इतनी धूप थी उसी के बीच में वीवर डांसिंग दिन भर डांस करें गुलाल पड़ा हुआ है लेकिन हम कितनी भी तकलीफ में शूट करें उससे कोई परकने पड़ता ओडियन्स अगर पैसे देके सिनिमा देखने आ रही है तो उन तो मजा आना जी और आपको गाना देखके बहुत मजा आएगा पिए हमारे मित्र शिवन रांसिंग जी जो है वह कभी छोटी नोटी चीज़े नहीं करते हैं तो जब भी करते हैं बड़ा धमाका ही करते हैं और यह सुखत संजोग है कि शिवनरान सिंग जी जो वह वारे गुरू भाई भी हैं उन्हों और यह इनका बड़ब करने के मुझे बड़े भाई का रुद्वा देते हैं और एक केसारी लाल जी है यह दोनों ही और आमरबाली जी तो यह बहुत अच्छा सुपत संजोग बनाया है शेवनारान सिंग जी ने तो बहुत सारी शुक्तामना है कि वह उनकी फिल्म अनंत उच यहां से पूछो ना मेरी आख में देख के बात करने की आदत है मैं नहीं तो फिर्म जवाब में यहीं से दूंगा लपड़ा यह बीच में आए जी मैंने दिनेश लाल जी की एक फिल्म देखी हुई है निरहुगा रिक्षा वाला और वो मुझे लगा था कि बड़ी रुत जो मुझे इनके साथ काम करने का आफसर मिल रहा था लेकिन मैं भाईवीड हो गया और मैंने कहा कि भाई इसमें मैं नहीं करपाओंगा क्योंकि यह उच्छ उठी के कलाकार हैं और सिद्धहस्त है भोजपूरी में और अगर उच्छ उठी के सिद्धहस्त और आपको रहना है तो निश्चित रूप से किरदार भी उतना ही दवंग और दमदार होना चाहिए तब कहीं हम जैसे कलाकार कला का प्रदर्शन कर पाएंगे तो हम प्रदिक्षा कर रहे हैं यह लोग सब दादा लोग हैं भोजपुरी के क्या पता यह प्रोडियूस करें लेकिन इनसे प्रट इनसे मेरा सवाल यह जब यह प्रोडियूस करें तो उसमें यह एक्ट ना करें सिर्फ मैं एक्ट करें हैं यह बहुत बड़ा बड़ अपन है बहुत प्याद देते हैं बहुत आशिरवाद देते हैं और निश्चित रूप से जो लोग कहते हैं कि भोजपुरी में में आसी में नहीं बनती जो डिस्टनल अवरण लेके आए रस्षीबल में जये तो मैं ये बात मांता हूं कि जिस दिन भी हम भ्हिया को ला पाएंगे भोजपुरी में और इनको लेके जिस दिन फिल्म बनाएंगे निश्ची त्रूप से भोजपुरी को भी जिस्टनल हमारे भजपूरी के लिए थोड़ा सभी वक्त निकाला है तो हमारी लिए गर्ब की बात है और हम पुरी भजपूरीय टीम इनको दिल से थैंकियो और स्वागत करते हैं आप कुछ बोलिए ना मैं आज हमारे छोटे भाई हैं आज तोस राना जी और हमारे गुरू भाई भी है मैं जब भी इनको जहां फोन किया होगा तुरंट यह हाजिर हो जाते हैं और मेरी दिली इच्छा है यह एक इसी बोच्परी पिच्छर बनाओं जिसमें की जो इन्होंने फिच्छर में किया है उससे बढ़के धमाका हो यही मेरी हार्दी अब है आज हम आज हमारे डी क्या प्रिश सामाज को निवां बहुत पुरा सा परिवास का आज परिवास के दॉश्ट है कि आज एक भूचपुरी फिल्म किस तरह से हिंदी फिल्म चल रही है हम लोग किसी के दया पर भूचपुरी नहीं चल रही है भूचपुरी समाज भूचपुरी फिक्चरे हमारे जो लागले लोग हैं उनके और आप सरी टग्निशन जितने भी हैं सब के बल पर चल रही है हमको किसी के जरुद भी नहीं है कि हमको किसी के मदर चाहिए भूच पर चाहिए कि अगरी सबस्क्राइब करें अच्छा है आप लोग को अगर पसंद मेरी कोई भी चीज आती है तो उसके लिए मैं दिल से थैंक्यू बोलता हूं कि एक कलाकार की कोई भी चीज अगर पब्लीक तक पहुचती है और उसको अच्छा लगता है तो मेरा सब भाग है जिए कि मुझे लगता है उसमें बहुत अच्छा एक लाइन संतोस मिश्राजी ने लिखा है जिगरा बड़ा था तभी तो ठकराने आगे जिनको अमारे बारे में नहीं पता है अब उनको पता चलेगा जंगल में शेर पुराने आगे तो उन्होंने बड़ी तेवर वाली फिल्म बनाई है जो कि हमारे भोजपूरी दर्शकों का टेस्ट है जैसा वो देखना चाहते हैं उनको तेवर वाली फिल्में ज्यादा पसंद आती है तो ये पूरी तरह से भोजपूरी या दर्शकों के लिए बनी फिल्म है और उन्ह जीद तिवारी जी ने उस फिल्म को बनाने में कोई कसर बाकी नहीं रखा उन्होंने कभी यह नहीं सोचा कि कि इतने में फिल्म बनेगी इतना पैसा लग रहा है और इतने दिन से शूटिंग चल रही है एक बार वे उन्होंने सवाल नहीं किया और बहुत अच्छी बहुत ब देखिए ये मुझे लगता है कि भगवान ने इंसान को बनाया ही ऐसा है कि ये स्वभाव है ये मानव स्वभाव है कि इसको एक दिन मेरे ड्राइवर ने बड़ा अच्छे तरीके से बताया था मैं दंग रह गया कि ये कितनी अच्छी बात बता रहा है मैं एक दिन गाड़ी में बैटके जा रहा था तो उसने कहा सर यहां जो कुछ भी होता है ना सिर्फ मनोरंजन के लिए होता है मैं बोला मैं समझा नहीं क्या बोलना चाहते हो देखिए आप लोग फिल्म बनाते हैं मनोरंजन के लिए आपकी फिल्म रिलीज होती है अगर चार लोग उसकी बुराई करते हैं वो भी अपना मनोरंजन कर रहे होता है और अगर किसी को अच्छा लग रहा है और वो उसकी तारीब कर रहा है तो भी मनोरंजन चल रहा है तो कोई बात नहीं यहां बस एक ही चीज है कि हर किसी को हक है अपना मत रखने का अपना विचार व्यक्त करने का और एक बात तो है कि जो आपके हिस्से में है वो कोई आप से छीन नहीं पाएगा और जो आपका है नहीं वो आपको कोई दे नहीं पाएगा तो किसी के दर्द होने से और नहीं होने से कोई भरक नहीं पड़ता बस उपर वाला अपना अशिरवाद बनाए रखे सब कुछ अच्छा होगा पूरी भोज़कूरी के साथ अच्छा होगा